नमस्कार, ASB NEWS के सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सपना मद्देशा। आइए रुख करते हैं आज की कुछ खास खबरों की ओर।
विधानसभा क्षेत्र भोगांव के ग्राम धनमऊ में पहुंचकर केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने लाभार्थियों से सीधा संवाद किया। वह यहां विकसित भारत संकल्प यात्रा में शामिल होने पहुंचे थे। यहां पर उनका फूल माला पहनाकर शॉल ओढ़ाकर सम्मानित किया गया। उन्होंने केंद्र सरकार द्वारा चलाई जा रही लाभकारी योजनाओं की जानकारी ली। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री ने देश की तस्वीर बदल दी है। केंद्र की भाजपा सरकार में गरीबों का कल्याण हो रहा है। केंद्रीय मंत्री बोले कि केंद्र सरकार पंडित दीनदयाल उपाध्याय के अंत्योदय के सपनों को पूरा कर रही है। डबल इंजन की सरकार में प्रत्येक पात्र व्यक्ति को सरा, सरकार की लाभकारी योजनाओं का लाभ मिल रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में देश बदलाव की ओर बढ़ रहा है। बस 2024 के लोकसभा चुनाव में भाजपा की ही सरकार बनेगी। इस दौरान प्रधानमंत्री आवास योजना के लाभार्थियों को चाबी और प्रमाण पत्र सौंपा गया। इसके साथ ही लगाए गए स्टॉल भी देखें। विधायक राम नरेश अग्निहोत्री ने कहा कि केंद्र और प्रदेश की सरकार सभी वर्ग के लोगों को ध्यान में रखकर काम कर रही है। जन कल्याणकारी योजनाओं का लाभ बड़ी संख्या में लोगों को मिल रहा है। भाजपा जिला अध्यक्ष राहुल चतुर्वेदी ने कहा कि केंद्र और प्रदेश की सरकार ने गांव-गांव में बिजली और पानी से लेकर सरकार की अन्य योजनाओं का लाभ पहुंचा रहा है। 22 जनवरी को हर घर में दिवाली मनाने के लिए लोगों को प्रेरित किया। इस अवसर पर केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह, विधायक राम नरेश अग्निहोत्री, जिला अध्यक्ष राहुल चतुर्वेदी, जिला अधिकारी अविनाश कृष्ण, पुलिस अधीक्षक विनोद कुमार, मंजूषा चौहान, ब्लॉक प्रमुख कश्मीर सिंह राजपूत, अमित गुप्ता, प्रदीप चौहान आदि मौजूद रहे।
तो फिलहाल की खबरों में इतना ही। बने रहें ASB NEWS के साथ। नमस्कार।